Good day. Our topic is uses of lead compound in paints. So first compound is lead suboxide, Pb2O. It is black powder. ये बेसिकली ब्लैक पाउडर होता है obtain on heating plumbous oxalate. और जब प्लम्बस ऑक्सालेट को हीट किया जाता है तो हम इसको ऑब्टेन करते हैं in the absence of air, हवा की गैर मौजूदगी में जब इसको हीट अप किया जाता है। जैसे कि प्लम्बस ऑक्सालेट को जैसे ही हमने हीट अप किया तो हमें लेड सब ऑक्साइड मिला, कार्बन डाइऑक्साइड मिली और कार्बन मोनोऑक्साइड मिली। और जो प्लम्बस ऑक्सालेट है उसका कलर हमें ये क्रीम कलर का मिलता है। Lead suboxide is decompose by heating into lead and lead oxide है कि दोबारा अगर इसको हीट अप किया जाए तो ये डिकम्पोज हो जाता है, किस में कन्वर्ट होता है, लेड के अंदर और लेड ऑक्साइड के अंदर। It is also used in lead storage battery. और लेड सब ऑक्साइड का इस्तेमाल जो हमारी बैटरी होती है सोलर पैनल के अंदर जो uh, के लिए जो यूज़ हम करते हैं वहाँ पे भी इसको इस्तेमाल में लाया जाता है। लेड मोनो मोनोऑक्साइड या लिथार्ज मैजिकॉट, इसका फार्मूला है PbO। Litharge varies in colour from pale yellow to reddish yellow है कि पेल येलो से रेडिश येलो तक जाता है। सो लेड मोनोऑक्साइड में लिथार्ज जो रेडिश कलर में होता है और जो मैजिकॉट है वो येलो कलर में आ जाता है। ये डिफरेंट सोर्सेज है, ये रॉक्स है जहाँ से इसको एक्सट्रैक्ट किया जाता है। It is slightly soluble in water, पानी में कुछ सॉल्युबल होता है। Used in paint and flint glass, paint के अंदर इनके पिगमेंट यूज़ होते हैं इसलिए हमें पेंट मुख्तलिफ कलर का बड़ा शाइनिंग कलर मिलते हैं। इसके अलावा फ्लिंट ग्लास, फ्लिंट ग्लास जो बिल्कुल ब्लोर किस्म के बिल्कुल क्लियर महंगे लेबॉर्ट्री अपरेटस या हमारे जितने भी ग्लासेस बनते हैं वो बेसिकली फ्लिंट ग्लासेस, फ्लिंट ग्लास होते हैं। Litharge boiling in water, litharge को अगर पानी के अंदर ओलिव ऑयल के अंदर गर्म किया जाए तो वो एक कंपाउंड बनाता है जिसको कहते हैं लेड ओलिएट कहते हैं, ओलिव से निकला oleate. Litharge used in preparing oil and varnishes, और लिथार्ज से हम ऑयल भी बनाते हैं और वार्निशिंग भी बनाते हैं। वार्निश ये आमतौर पे Chemistry इंडस्ट्री के अंदर बहुत ज़्यादा इस्तेमाल है, केमिकल इंडस्ट्री के अंदर। ट्रम्पलम मिक टेट्राऑक्साइड, रेड लेड भी इसको कहते हैं, मीनियम भी कहते हैं, और इसका फार्मूला है P B three O four, जैसे कि ये शेप से जाहिर है। When lead is heated in air at about 340 degree centigrade, it absorb oxygen. तो बेसिकली जब लेड को आप हीट करते हैं हाई टेम्परेचर पे तो ये ऑक्सीजन को अब्जॉर्ब करता है and form bright scarlet. Scarlet का मतलब होता है सुर्ख।
Crystalline powder of red lead or minium, उसको रेड लेड या मीनियम कहते हैं। अगर केमिकली देखा जाए तो लेड को ऑक्सीजन के साथ जैसी ट्रीट किया हाई टेम्परेचर पे, जो कितना है 340 डिग्री सेंटीग्रेड, तो ये हमें ट्रमलम्बिक टेट्रा ऑक्साइड बनाता है। It decomposes at 470 degree centigrade. अगर इसी को दोबारा उससे ज़्यादा हीट अप किया जाए, I think 100, uh, degree मोर ज़्यादा, 100 और 20 डिग्री मोर किया जाए तो ये दोबारा डिकम्पोज हो जाता है। किसमें? दोबारा लेड ऑक्साइड बनाता है और ऑक्सीजन को फ्री कर देता है। Red lead use for variety of purposes है। स्टोरेज बैटरी के अंदर इस्तेमाल आता है, जैसे हमारे सोलर पैनल के अंदर जो बैटरी हम यूज़ करते हैं उधर काम आता है। पेंट पिगमेंट, पेंट के अंदर जो पिगमेंट है, जो सुर्ख कलर होता है पेंट का, वो इनकी वजह से होता है। Paint to steel and iron to retard corrosion है। कभी आपने देखा हो कि जब लोहे की कोई अलमारी या फ्रेम आप बनवाते हो तो लोहे वाला उसके ऊपर पेंट कर देता है, जिसको वो प्रीमियर कहते हैं। प्रीमियर बेसिकली क्या होता है कि वो उसको ऑक्साइड, मतलब उसको जंग लगने से बचा लेता है एक, और इसकी पकड़ जो है ना वो बहुत ज़्यादा अच्छी होती है लोहे के ऊपर, और जब इसके ऊपर पेंट किया जाता है तो पेंट, पेंट की इसके ऊपर अच्छी पे-, आ, जो पकड़ होती है और उसकी शाइनिंग अपनी होती है। तो बेसिकली क्या है कि ये जो है, आ, मीनियन, मीनियन बेसिकली प्रीमियर लेड के तौर पे यूज़ किया जाता है। Match, matches and ceramic glass glazes है कि जो माचिस तीली होती है, माचिस की तीली जो जलाने के काम आती, चूल्हा वगैरह, उसमें ये इस्तेमाल में आता है। इसके अलावा सिरामिक जब बर्तनों को ग्लेजिंग की जाती है, ग्लेजिंग का कॉन्सेप्ट हमें आता है, हमने पढ़ा हुआ है, तो उसकी चमक में भी इसको इस्तेमाल में लाया जाता है, ये डिफरेंट शेड दे देता है। लेड डाइऑक्साइड की बात करें, इसका फार्मूला है P B O two. When red lead is treated with concentrated nitric acid, कि जब रेड लेड को नाइट्रिक एसिड से ट्रीट किया जाता है, it decompose into lead nitrate and lead dioxide. तो उससे क्या बनता है, लेड नाइट्रेट बनता है, लेड, लेड डाइऑक्साइड बनता है, और ये ब्लैक कलर का होता है। <clears throat> तो हमने रेड लेड लिया, मीनियम लिया, नाइट्रिक एसिड के साथ फोर नाइट्रिक एसिड के साथ ट्रीट किया हीट के साथ, तो फिर क्या हुआ, लेड नाइट्रेट बना, लेड डाइऑक्साइड बना और पानी बना। और जो लेड नाइट्रेट है उसका जो कलर है बेसिकली वो वाइट होता है। Lead dioxide is reddish brown powder, ये रेडिश ब्राउन पाउडर होता है, इस शेप में होता है, और ये भी एज ए पिगमेंट यूज़ होता है paints के अंदर।
It is not soluble in water, पानी में सॉल्युबल नहीं है। डिजोल्व इन अल्कली वाटर और अल्कली वाटर के अंदर सॉल्युबल होता है। यील्ड सॉल्युबल प्लम्बेट्स और सॉल्युबल प्लम्बेट्स देता है। अब प्लम्बेट्स क्या होता है? ये ऐसा इनाइन है जिसके अंदर दो एलिमेंट मौजूद होते हैं, लेड और ऑक्सीजन। आमतौर पर एनाइन एक एलिमेंट का होता है, लेकिन ये ऐसा इनाइन है जिसके अंदर दो एलिमेंट इंक्लूड है और एक एनाइन बनाते हैं। एनाइन वो जिस पे नेगेटिव चार्ज होता है। ये Chemistry के अंदर प्रैक्टिकल के अंदर इसका हम काफ़ी ज़्यादा इसको टच में लाएंगे। Not affected by dull acid, diluted acid इस पे असरअंदाज नहीं होता। वाइट लेड की बात करते हैं। बेसिक लेड कार्बोनेट, ये बेसिकली कार्बोनेट होते हैं। वाइट है तो वाइट का तल्लक तो कार्बोनेट से, आप संगे मरमर जिसको भी कहते हैं। P B O, P B C O three dot P B two hydroxide is an amorphous white pigment है, ये अमार्फस होता है। It mixes with linseed oil, और इसको लाइन सीड ऑयल, ये ऑयल की किस्म है, उसके अंदर मिक्स किया जाता है। Has a good covering power, उसकी कवर, कवरिंग पावर बढ़ जाती है। ये बेसिकली लाइन सीड ऑयल है और ये लाइन सीड है। White lead is not suitable for, for use as a good pigment, और लेकिन इसका जो वाइट पिगमेंट है वो ज़्यादा गुड नहीं है। उसकी वजह क्या है कि हवा के अंदर जो हाइड्रोजन सल्फेट होता है वो इसको, इसको काला कर देता है, इसका कलर चेंज कर देता है। Lead chromate P B C R O four, it is pigment named chrome yellow, इसको क्रोम येलो कहते हैं। क्रोम से आपको याद आया कि जो, अ, नेट पे हम, अ, जो है ना एक्सप्लोरर यूज़ करते हैं, इंटरनेट एक्सप्लोरर, वो भी क्रोम इसी से है, उसके अंदर भी येलो कलर होता है। Lead chromate is boiled with dilute alkali hydroxide, dilute, alkali hydroxide से इसको जब बॉयल किया जाता है are used as a pigment, तो फिर उसको एज ए पिगमेंट यूज़ किया जाता है। Stable yellow, yellow modification of lead chromate is monoclinic. Basically जो स्टेबल होता है वो मोनोक्लिनिक होता है। ये क्रिस्टल की किस्म है जो मोनोक्लिनिक, कभी आपने, अ, अ, कुछ थोड़ा सा याद हो तो हम मुख्तलिफ शेप बनाते थे क्रिस्टल की, तो वो उनमें से एक जो शेप थी वो मोनोक्लिनिक थी। Mixture of lead chromate with lead sulphate are used as a yellow pigment. लिहाजा येलो पिगमेंट में जो मिक्सचर है लेड क्रोमेट का और लेड सल्फेट का, वो येलो पिगमेंट के तौर पे यूज़ किया जाता है। Thanks for watching and subscribe the channel.